हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको विटामिन B12 की जानकारी दे रही हूँ, जो हमारे शरीर में एनर्जी के लिए, हमारे ब्रेन की अच्छी तरह काम करने के लिए, हमारे शरीर में खून बनाने के लिए और डीएनए सिंथेसिस के लिए बहुत ज़रूरी है। स्टडीज़ के अनुसार 20% लोगों को 60 साल की उम्र तक विटामिन B12 की कमी के लक्षण दिखाई देने लगते हैं। विटामिन B12 वैसे तो कई खाने की चीज़ों में पाया जाता है, लेकिन ये अधिक मात्रा में एनिमल प्रोडक्ट्स जैसे meat, chicken, eggs, fish, milk और मिल्क प्रोडक्ट्स जैसे दही, मक्खन, चीज़, पनीर आदि में पाया जाता है। इसलिए जो लोग प्योर वेजिटेरियन होते हैं और जो दूध, दही, मक्खन आदि भी नहीं खाते हैं, उन्हें अक्सर विटामिन B12 की कमी हो जाती है। उम्र के साथ-साथ खाने में से विटामिन B12 हजम करने की हमारी क्षमता घटती जाती है, इसलिए 50 साल से अधिक उम्र के लोगों में विटामिन B12 की कमी होने लगती है। लेकिन आजकल बच्चों में और जवान लोगों में भी विटामिन B12 की कमी होने लगी है, क्योंकि ये लोग दूध नहीं पीते, दही नहीं खाते, अंडे नहीं खाते और डाइटिंग करने में लगे रहते हैं या फिर प्रोटीन शेक्स आदि पीकर बॉडी बिल्डिंग करते हैं। हमारे शरीर में विटामिन B12 का लेवल 300 पिकोग्राम पर मिलीलीटर से ऊपर नॉर्मल माना जाता है और 200 पिकोग्राम्स पर मिलीलीटर के नीचे का लेवल शरीर में विटामिन B12 की कमी माना जाता है। अब यदि आपको विटामिन B12 की कमी हो जाए तो उसके लक्षण क्या हैं और उसके लिए आपको कौन से टेस्ट कराना चाहिए, ये बताती हूँ। पहला है हमेशा फटीग या थकान महसूस करना। हमारे शरीर में खून बनने के लिए B12 ज़रूरी है, इसलिए विटामिन B12 की कमी से खून की कमी हो जाती है, जिसे मेगालोब्लास्टिक एनीमिया कहते हैं। शरीर में इस तरह की खून की कमी से थकान लगती है, स्किन का कलर फीका लगता है और आंखों में हल्की पीली रंग दिखाई देती है। विटामिन B12 की कमी से हमारे दिमाग पर भी असर होता है। किसी चीज़ में ठीक से ध्यान नहीं लगता और बार-बार भूलने की आदत हो जाती है। ये 50-60 साल की उम्र के बाद ज़्यादा होने लगता है। जिन लोगों को बार-बार सिर दर्द और माइग्रेन की शिकायत रहती है, उन लोगों में कई बार विटामिन B12 की कमी पाई जाती है।
और इसे ठीक करने से सिर दर्द कम हो जाता है। विटामिन B12 हमारी मानसिक स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ज़रूरी है। इसकी कमी से कई लोगों को मानसिक तनाव और डिप्रेशन हो जाता है। ठीक से नींद नहीं आती है, हाथ पैर में जलन होती है, क्रैम्प्स यानी खिंचाव और पिंस एंड नीडल सेंसेशन यानी झुनझुनी सी महसूस होती है। कई लोगों में विटामिन B12 की कमी से पेट फूलने लगता है, गैस बनने लगती है, खाना खाने के बाद नोजिया की फीलिंग होती है और डायरिया भी लग जाता है। ये प्रॉब्लम अधिकतर छोटे बच्चों को होती है। एक और चीज़ जो विटामिन B12 की कमी से जवान और बूढ़े सब लोगों को हो सकती है, वो है मुंह के अंदर जलन और बार-बार छाले या अल्सर्स का होना। अब यदि आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम हो रही है और आप वेजिटेरियन हैं और आपकी उम्र 50 साल के ऊपर है या आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं, तो आपको हॉस्पिटल जाकर ये 4 ब्लड टेस्ट ज़रूर करवाने चाहिए। पहला है कंप्लीट ब्लड काउंट या सीबीसी टेस्ट। दूसरा है ब्लड में विटामिन B12 का लेवल। तीसरा है ब्लड में फोलिक एसिड का लेवल और चौथा है thyroid function test. Vitamin B12 और फोलिक एसिड ये दोनों हमारे मानसिक स्वास्थ्य और नसों की हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी हैं। यदि टेस्ट में आपके खून में B12 और फोलिक एसिड की कमी निकलती है तो आपको अपने खाने में अंडे, मीट, फिश, हरी सब्जी ज़्यादा खाना होगा। वेजिटेरियन लोगों को दूध, दही, पनीर, चीज़, मक्खन, सोया मिल्क, मशरूम, बीटरूट आदि खाने से फ़ायदा होगा। इसके अलावा विटामिन B12 की गोली, जिसका नाम मेथिकोबाल है, उसकी एक गोली रोज़ाना कम से कम 3 से 6 महीने तक लेना चाहिए। जिन लोगों को खाना ठीक से नहीं पचता और इंडाइजेशन की प्रॉब्लम रहती है, उन्हें विटामिन B12 के इंजेक्शन लेने से फ़ायदा होता है। दोस्तों, आशा है आपको मेरा वीडियो पसंद आया है और मैंने जो आपको विटामिन B12 के बारे में जानकारी दी है उससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। Thank you.